आपको इस question में बताना है कि number of optically active products obtained from the complete ozonalysis of the given compound मैंने आपको अभी पिछली वीडियो में बताया कि कोई alken होता है ozonalysis जब आप उसका करेंगे bond break कर दे और इधर इधर दो-दो ओ जोड़ दे जब मिलाना हो तो इनको आपस में पिछका दे अब जब इसका ozonalysis होगा अब क्या क्या है complete ozonalysis याने सारे double bond को break कर दे यह bond break हो जाएगा यह और यह भी bond break हो जाएगा इसके बाद क्या है number of optically active compounds बूचे हैं अब देखें यह जब मैं bond break करता हूँ तो cs3 c1 h और double bond o यह बनता है similarly अगर आप इधर देखें c1 double bond o c यह बन गया उपर एक इधर इधर h और यहाँ पर c1 h double bond o मेरी writing थोड़ी गंदी हो रहे है गाईज लेकिन I hope आपको यह समझ बारा होगा अब इसको बनाए c1 double bond o c1 h ऊपर है above the plane c1 c below the plane c1 h double bond o similarly यह बचल लास्ट h double bond o c3 right now अब इसमें आपको यह बताना है guys कि optically active कौन सा है optically active compound होने के लिए guys आपका chiral center होना ज़रूरी है right guys so chiral center होने के लिए आप वो क्या करेंगे देखें cs3 है इसमें कोई chiral center है नहीं क्योंकि कारेंटर के लिए सबसे पहला है guys sp3 hybridized carbon होना चाहिए tetra-hedral center तो यह तो है नहीं अब इधर देखें यह तो यह है नहीं यह वाला इसकी यह जो दो valences same है तो इसमें भी कोई chiral center नहीं है similarly अगर आप इसमें देखेंगे तो यह दो valences same हो गई तो यह chiral center नहीं है यह तो है नहीं तो इसका answer क्या हुआ जीरो जीरो जीरो